गुड इवनिंग स्टूडेंट, मैं vikash parmar एक बार फिर आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो बच्चों 318 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आज क्वेश्चन नंबर 319 से स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, चेर वंश का शासन किस क्षेत्र में था? मैंने आप लोगों को बताया था, तीन वंशों के बारे में बताया था, चोल के बारे में बताया था, पांड्य वंश के बारे में बताया था और चेर वंश के बारे में बताया था। चेर वंश का जो क्षेत्र था वो केरल के आसपास का क्षेत्र था, मालाबार तट के आसपास का क्षेत्र। और चेर वंश का जो राजधानी थी वो मैंने बताई थी आप लोगों को करूर। करूर जो राजधानी थी वो चेर वंश की राजधानी थी। और चेर वंश का जो चिन्ह था वो क्या था? धनुष था बच्चों, ठीक है। और चेर वंश का एक प्रसिद्ध शासक मैंने आप लोगों को बताया था जिसका नाम था सेन गुटवन। क्या नाम था? सेन गुटवन। ये इसका प्रसिद्ध शासक था बच्चों, सेन गुटवन। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, विश्व में सर्वप्रथम धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना कहाँ हुई थी? तो धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना हुई थी बच्चों अमेरिका के अंदर। और अगर आप लोगों से कोई कहे कि भारत की प्रस्तावना में एक संशोधन किया गया था, बयालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 में किया गया था, उसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवाद, पंथ निरपेक्षता और एक अखंडता शब्द जोड़े गए थे। तो वो किस संशोधन के तहत जोड़े गए थे? बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, गुलाबों का युद्ध कब हुआ था? तो ये गुलाबों का युद्ध हुआ था बच्चों 21 अक्टूबर 1805 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक देश कौन सा था? तो इटली का एकीकरण मैंने आप लोगों को इसे पहली वाली वीडियो में बताया था। इटली का एकीकरण में तीन व्यक्तियों का योगदान था। एक तो गेरी बोल्डी का था, गेरी बोल्डी, एक तो क्या बताया मैंने, गेरी बोल्डी, एक तो इसका योगदान था बच्चों गेरी बोल्डी का। और दूसरा मैंने बताया था काउंट काबूर का, काउंट काबूर का, और एक तीसरा बताया था मैंने आपको मेजनी का, मेजनी। इन तीन व्यक्तियों का इटली का एकीकरण में योगदान था। जबकि जर्मनी का जो एकीकरण था वो बिस्मार्क नाम के व्यक्ति ने किया था, जर्मनी का एकीकरण। तो इटली के एकीकरण में बाधक देश कौन सा था? ऑस्ट्रिया। और ऑस्ट्रिया के बारे में मैंने आप लोगों को दो से तीन क्वेश्चन बताए थे। पहला क्वेश्चन तो क्या बताया था कि प्रथम विश्व युद्ध का कारण क्या था? ऑस्ट्रिया के राजा फर्डिनेंड की हत्या कर दी गई थी। उसके बाद मैंने बताया था जो तीसरा कर्नाटिक वार हुआ था उसका कारण क्या था? प्रशा और ऑस्ट्रिया का आपस में युद्ध। और जो फर्स्ट कर्नाटिक वार था उसका कारण मैंने क्या बताया था? ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार को लेकर विवाद हो गया था फ्रांस के बीच में और इंग्लैंड ब्रिटेन के बीच में हो गया था बच्चों। उसके बाद अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ जर्मनी का एकीकरण मैंने बता दिया आप लोगों को बिस्मार्क ने किया था। और भारत का बिस्मार्क किसे कहते हैं? वल्लभ भाई पटेल को, क्योंकि भारत का एकीकरण किसने किया था? एक प्रकार से वल्लभ भाई पटेल ने किया था। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि कहाँ दी गई थी? बारदोली सत्याग्रह 1928 में। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, चोल काल में सूती वस्त्र उद्योग का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो चोल काल में सूती वस्त्र का केंद्र था उर येर।
उरेयूर। क्या था बच्चों? उरेयूर। मैंने आप लोगों को बताया था चोल वंश के बारे में। ये चोल वंश जो था इसका चिन्ह मैंने आपको बताया था बाघ, बाघ इसका चिन्ह था और नौसेना इसके टाइम पे बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हो चुकी थी, ठीक है। और ये इसकी राजधानी होती थी बच्चों, चोल की राजधानी होती थी उरेयूर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। रूस की क्रांति का तात्कालीन कारण क्या था? तो रूस की क्रांति का तात्कालीन कारण था प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था बच्चों? 1914 से लेकर 1918 तक प्रथम विश्व युद्ध चला था। और ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। 325वां जो क्वेश्चन आप लोगों के सामने वो क्या है? प्राचीन भारत में क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में कौन सी लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी? प्राचीन भारत में जो खरोष्टी लिपि है वो दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी, खरोष्टी। अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ जो हिंदी है, हिंदी, हिंदी की जो लिपि है वो कौन सी है? देवनागरिक लिपि हिंदी की, ठीक है। और देवनागरी का दूसरा नाम पूछ लिया जाए तो ब्राह्मी। देवनागरी का दूसरा नाम क्या बच्चों? ब्राह्मी, ये देवनागरी का दूसरा नाम है। पंजाबी की जो मतलब आपके पास लिपि है वो है गुरुमुखी, जबकि अंग्रेजी की जो लिपि है वो क्या है आपके पास? रोमन। अंग्रेजी की लिपि क्या है बच्चों? रोमन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 326, प्रथम विश्व युद्ध में कितने देशों ने भाग लिया था? तो 37 देशों ने भाग लिया था। दो, दो गुटों में बट गए थे, एक साइड में मित्र राष्ट्र, एक साइड में दूरी राष्ट्र। मित्र राष्ट्र की साइड में मैंने आपको बताया था ब्रिटेन, अमेरिका, रूस। ब्रिटेन, अमेरिका और रूस। जबकि दूरी राष्ट्र की साइड में कौन कौन थे? थे इटली, जर्मनी, जापान, ये दूरी राष्ट्र की साइड में थे बच्चों। उसके बाद दूसरी बात करते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, किसके शासनकाल में मुगलों तथा मेवाड़ के राजा के बीच चित्तौड़ की संधि हस्तांतरित हुई थी, मतलब हस्ताक्षरित हुई थी? तो चित्तौड़ की संधि जो हुई थी बच्चों जहांगीर के शासनकाल में हुई थी, लगभग 1605 से लेके 1615 तक, 1605 से लेके 1615 तक लगभग 18 युद्ध लड़ने के बाद ये चित्तौड़ की संधि हुई थी, जो जहांगीर और राणा अमर सिंह के बीच में हुई थी। राणा अमर सिंह के बीच में हुई थी। चित्तौड़ का राजा था उस समय, तात्कालिक राजा जो था वो राणा अमर सिंह था, उनके बीच में हुई थी चित्तौड़ की संधि, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है, प्रथम विश्व युद्ध में इंग्लैंड किस गुट में था? मैं तो मैंने बता दिया आप लोगों को, मित्र राष्ट्र की साइड में था। मित्र राष्ट्र में ब्रिटेन था, अमेरिका था, रूस था, ये मित्र राष्ट्र में थे बच्चों, ठीक है। उसके बाद नेपोलियन के पिता का नाम क्या था? नेपोलियन मैंने आपको बताया था जब फ्रांस की क्रांति हुई थी 1789 में। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? 1789 में, जबकि रूस की क्रांति हुई थी 1917 में, ठीक है। फ्रांस की क्रांति जब सत्रह सौ नवासी में हुई थी उस समय सेनापति होता था नेपोलियन बोनापार्ट। और नेपोलियन बोनापार्ट के पिता का नाम था कार्लो बोनापार्ट। क्या नाम था? कार्लो बोनापार्ट इनके पिता का नाम था बच्चों, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर, और भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं अगर पूछ लिया जाए तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहते हैं बच्चों। उसके बाद 330 का क्वेश्चन क्या कहता है, प्रथम विश्व युद्ध कब प्रारंभ हुआ? तो मैंने आपको बता दिया है 28 जुलाई 1914 ईस्वी को प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था बच्चों, और 1918 तक चला था। और कई बार पूछ लिया जाता कि वर्साई की संधि कब हुई थी, तो वर्साई की संधि 1918 में हुई थी बच्चों, ठीक है। और अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए कि लीग ऑफ नेशन का गठन कब किया गया था, तो 1919 में लीग ऑफ नेशन का गठन किया गया था। और लीग ऑफ नेशन जो दिया गया था वो अमेरिका के राष्ट्रपति के द्वारा दिया गया था, और उस समय अमेरिका का राष्ट्रपति जो था वो वुडरो विल्सन था बच्चों। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, आर्यभट्ट कौन था? तो आर्यभट्ट आप लोगों को पता होगा, खगोल वैज्ञानिक व गणितज्ञ था आर्यभट्ट, ठीक है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, 332 क्वेश्चन क्या कहता है, प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका का राष्ट्रपति कौन था? मैंने आपको बता दिया 1919 में वुडरो विल्सन, ठीक है। इन्होंने लीग ऑफ नेशन का गठन किया था, वुडरो विल्सन। उसके बाद अगला क्वेश्चन 333, अकबर ऑफ कश्मीर किसे कहा जाता है? अकबर ऑफ कश्मीर जो है जैनुल आबादीन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है बच्चों? जैनुल आबादीन को। शुंग वंश का संस्थापक कौन था? पुष्यमित्र शुंग। शुंग वंश का संस्थापक कौन था बच्चों? पुष्यमित्र शुंग। जबकि मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था, ठीक है। कई बार सातवाहन वंश का संस्थापक पूछ लिया जाता है, तो सातवाहन वंश का संस्थापक था सिमुक। कौन था बच्चों? सिमुक था सातवाहन वंश का संस्थापक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन आप लोगों को क्या कहता है, किस देश को एशिया का मरीज कहा जाता है बच्चों? एशिया का मरीज किसे कहा जाता है बच्चों? चीन को। और चीन एकमात्र ऐसा देश है जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा देशों के साथ सीमा बनाने वाला जो देश है वो चीन ही है बच्चों, ठीक है। और अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि स्टेपल वीजा विवाद किसके बीच में, स्टेपल वीजा विवाद भारत और चीन के बीच में बच्चों, ठीक है। और अगर आप लोगों से कोई पूछ लिया जाए कि जो मतलब सबसे लंबी तटीय रेखा किसकी है, तो कनाडा की है। सबसे ज़्यादा देशों के साथ सीमा कौन बनाता है? चीन बनाता है। और सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल किसका है? रूस का है। भारत का सातवें नंबर पर है और भारत के बाद अर्जेंटीना का है आठवें नंबर पर। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बंगाल का कौन सा शासक हर्ष के समकालीन था? तो ये था शशांक, ठीक है, शशांक था। इसका जो आपके पास शशांक जो था बच्चों, मैं आप लोगों को बता देता हूँ इसके बारे में। हर्षवर्धन के पिता का जो नाम था वो प्रभाकर वर्धन था। प्रभाकर वर्धन, प्रभाकर वर्धन का एक तो पुत्र था हर्षवर्धन, एक पुत्री थी जिसका नाम था राजश्री। राजश्री का जो विवाह किया गया था वो ग्रहवर्मन की दुश मतलब ग्रहवर्मन दुश्मनी मालवा के शासक देवगुप्त से थी, ठीक है। ग्रहवर्मन के साथ इसकी शादी की गई थी। राजश्री की का की जो शादी की गई थी वो ग्रहवर्मन के साथ की गई थी और ग्रहवर्मन की जो दुश्मनी थी वो देवगुप्त के साथ थी, ठीक है। तो जब इनकी शादी हुई ना राजश्री की और ग्रहवर्मन की, तो देवगुप्त देवगुप्त ने ग्रहवर्मन को मार दिया था। और जब मार दिया तब राजश्री वहाँ से भाग गई थी, उसको भी मारने वाला था ये देवगुप्त। तब ये जंगलों के अंदर भाग गई थी। तब किसी ने अफवाह फैला दी थी कि रानी भी मारी गई। तब इसका जो राजवर्धन था, इसका पित, जो पिता था, पिता तो प्रभाकर वर्धन था, राजवर्धन इसका भाई था, राजश्री का भाई था, प्लस में हर्षवर्धन का भी भाई कहलाया वो। राजवर्धन ने देवगुप्त को मार दिया था। फिर देवगुप्त को जब मार दिया, फिर देवगुप्त का एक दोस्त होता था जिसका नाम था शशांक। उस शशांक ने किसको मार दिया था? राजवर्धन को मार दिया था। और फिर हर्षवर्धन ने फिर शशांक को मार दिया था बच्चों। ये कहानी है इसके बारे में थोड़ी सी। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। 1933 ईस्वी में हिटलर जब जर्मनी का प्रधानमंत्री बना, चांसलर बना, उस उस समय वहाँ का राष्ट्रपति कौन था? तो हिंडनबर्ग था बच्चों वहाँ का राष्ट्रपति। और आप लोगों को मैं बता देता हूँ हिटलर किस पार्टी से बिलोंग करता था? हिटलर नात्सी पार्टी से बिलोंग करता था, नात्सी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। तीन सौ अड़तीसवां क्वेश्चन क्या है? चीन में खुले द्वार की नीति का जनक किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है बच्चों डेंग जियोपिंग को। चीन में खुले द्वार की नीति का जनक किसे माना जाता है? डेंग जियोपिंग को। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने किस गुट का साथ दिया था? दो धुरी राष्ट्र गुट का साथ दिया था। दूसरा विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चला था बच्चों। और जापान के ऊपर, जापान के ऊपर 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को हिरोशिमा नागासाकी पर बम गिरा दिया गया था अमेरिका के द्वारा, ठीक है। तब ये युद्ध समाप्त हो गया था। और उसके बाद 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ का गठन कर दिया गया था, यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का। उसके बाद 340 का क्वेश्चन क्या कहता है? सबसे बड़ी आंख किस स्तनधारी प्राणी की होती है? स्तनधारी हिरण की बच्चों, ठीक है। स्तनधारी को मैमल्स कहते हैं। मैमल्स के बारे में बात करते हैं तो मैमल्स में चार चैम्बर होते हैं बच्चों। कितने चैम्बर होते हैं? चार। जबकि मछलियों में कितने चैम्बर होते हैं? दो, ठीक है। और एम्फीबियन में कितने चैम्बर होते हैं? तीन। जबकि रेप्टाइल्स में भी कितने होते हैं? तीन। लेकिन जो मगरमच्छ होता है उसके अंदर कितने होते हैं बच्चों? चार। बर्ड्स में भी कितने चैम्बर होते हैं? चार चैम्बर होते हैं पक्षियों के अंदर भी। मैमल्स दो प्रकार के होते हैं बच्चों, अंडे देने वाले मैमल्स और बच्चे पैदा करने वाले मैमल्स। अंडे देने वाले मैमल्स जो होते हैं उसको प्रोटोथेरिया कहते हैं, जबकि बच्चे पैदा करने वाले जो मैमल्स होते हैं उसको यूथीरिया कहते हैं। क्या कहते हैं? यूथीरिया। पूर्ण विकसित बच्चे पैदा करेंगे तो यूथी, यूथीरिया, और जो अल्प विकसित बच्चे पैदा करते हैं उसको मेटाथेरिया कहते हैं, मेटाथेरिया। फिर से सुन लो, अंडे देने वाले जो मैमल्स होते हैं उसको कहते हैं प्रोटोथेरिया, अल्प विकसित बच्चे पैदा करने वाले जो मैमल्स होते हैं उनको कहते हैं मेटाथेरिया, और जो पूर्ण विकसित बच्चे पैदा करते हैं उनको कहते हैं यूथीरिया। यूथीरिया, ठीक है। आप लोग किसमें आते हो? यूथीरिया में आते हो। और मेटाथेरिया में आता कंगारू। कंगारू एक मैमल्स होता है जो मेटाथेरिया में आता है, जो अल्प विकसित बच्चे पैदा करता है। और वो जिस थैली में बच्चों को रखता है उस थैली का नाम होता है मार्सुपियल की थैली। मार्सुपियल की थैली होती है बच्चों को। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। आज के समय कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान देने वाला देश कौन सा बच्चों? संयुक्त राज्य अमेरिका सबसे ज़्यादा योगदान देता है। सी ओ टू एक भारी गैस होती है जो आग को बुझाने में मदद करती है। जो ऑक्सीजन, जो सिलेंडर होते हैं दुकानों के अंदर लगे होते हैं, उसमें आप लोगों जो आग को बुझाने का काम करते हैं उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड ही गैस होती है। आग को फैलाने में मदद करती है ऑक्सीजन, आग को बुझाने में मदद करती है सारा C O two carbon dioxide. और अगर वहीं आप लोगों से मैं कह सी ओ कह दूँ, सी ओ क्या होती है? सी ओ होती है कार्बन मोनोऑक्साइड। देखो एक सी ओ ये है, एक सी ओ ये है। अगर इस सी ओ के साथ अगर मैं एच टू मिला दूँ तो ये वाटर गैस कहलाती है। और अगर मैं इस सी ओ के साथ एन टू मिला दूँ, नाइट्रोजन मिला दूँ, तो इसको प्रोड्यूसर गैस कहते हैं, प्रोड्यूसर गैस। ठीक है, पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन आता है, प्रोड्यूसर गैस किसका मिश्रण होती है? तो सी ओ प्लस में एन टू का, और वाटर गैस किसका मिश्रण होती है? सी ओ प्लस में एच टू का। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 342। निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक के कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? तो विद्युत, इलेक्ट्रिसिटी में अभ्रक का प्रयोग किया जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा पाया जाता है अभ्रक बच्चों। अगला क्वेश्चन आप लोगों से है, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? हेनरी सीले ने किया था इसका आविष्कार, सीले ने। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता क्यों? क्योंकि उसके अंदर बच्चों जो एयर प्रेशर है, प्रेशर दाब है, वो अधिक होता है। जैसे जैसे आप हाइट पे जाते हैं तो एयर प्रेशर कम होता जाता है बच्चों। हाइट पे जाएँगे तो एयर प्रेशर क्या होता जाता है बच्चों? कम होता जाता है। ठीक है, उसके बाद दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। अगर प्रेशर बढ़ाएँगे तो जल का क्वथनांक भी क्या हो जाएगा बच्चों? बढ़ जाएगा। और प्रेशर घटाएँगे तो घट जाएगा। और प्रेशर को की इकाई क्या होती है? पास्कल। क्या होती है बच्चों? पास्कल। ठीक है, उसके बाद अगर आप लोगों से कोई पूछ लिया जाए एयर प्रेशर को मापने के लिए यंत्र क्या होता है? बैरोमीटर। ठीक है, बैरोमीटर होता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? 346 का क्वेश्चन क्या कहता है? प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, न्यूटन का तीसरा नियम कहता है। ठीक है, और अगर आप लोगों से कोई कहे कि जड़त्व, जड़त्व के बारे में किस नियम से पता चलता है, तो जड़त्व के बारे में न्यूटन के फर्स्ट लॉ से पता चलता है। और बल की परिभाषा भी किससे पता चलती है? न्यूटन के फर्स्ट लॉ से प्राप्त होती है बच्चों। तीन सौ सैंतालीस का क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तीन सौ सैंतालीस का क्वेश्चन क्या कहता है? तांबा, जिसको कॉपर का शत्रु तत्व कौन सा होता है बच्चों? गंधक होता है इसका शत्रु तत्व, ठीक है। उसके बाद उगते व डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है, क्योंकि लाल रंग का जो स्कैटरिंग होती है, प्रकीर्णन होता है, वो सबसे कम होता है। लाल रंग के प्रकीर्णन सबसे कम होता है, जबकि बैंगनी कलर का सबसे ज़्यादा होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आप लोगों से कहता हूँ V I B G Y O R, ये विबग्योर होता है ना आप लोगों के पास, इसमें रेड कलर जो होता है ना, रेड, इसकी चाल भी सबसे ज़्यादा होती है, और जिसकी चाल सबसे ज़्यादा होती है उसकी वेवलेंथ भी सबसे ज़्यादा होती है, और सारे सौदे कम होते हैं उसके, मतलब इसकी स्कैटरिंग भी कम होगी, ठीक है, स्कैटरिंग भी कम होगी, इसका डिस्पर्सन ऑफ लाइट वर्ण विक्षेपण भी कम होगा, इसका इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी कम होगा, अपवर्तनांक भी कम होगा। इसका मतलब इसका प्रकीर्णन भी क्या होगा, सबसे कम, तो सबसे ज़्यादा प्रकीर्णन किसका होगा, बैंगनी का। इसका मतलब सबसे ज़्यादा चाल किसकी है, रेड की, तो सबसे कम चाल किसकी होगी, बैंगनी की। सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी है, रेड की, तो सबसे कम वेवलेंथ किसकी होगी, बैंगनी की, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की थी? ये खोज की थी हेनरी बेक्यूरेल ने की थी बच्चों। रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की थी, हेनरी बेक्यूरेल ने की थी, ठीक है। रेडियम की खोज भी किसने की थी, हेनरी बेक्यूरेल ने, और रेडियो एक्टिविता एक्टिवता की भी खोज हेनरी बेक्यूरेल ने की थी। पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है, एक अवतल लेंस की तरह बर्ताव करता है बच्चों, ठीक है। तो 350 क्वेश्चन आप लोगों के कंप्लीट हो चुके हैं। ये वीडियो आप लोगों को डेली मिलती रहेगी बच्चों, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।